सबसे पहले हम बात करते हैं सोलह नंबर कैनुला के बारे में। सोलह नंबर कैनुला और चौदह नंबर कैनुला ये ऑरेंज और ग्रे कलर का होता है। अगर बात करें इसका यूज क्या होता है, कहाँ कहाँ पर आप यूज कर सकते हैं, तो high risk surgical procedures required urge large vein, मतलब कि अगर कोई सर्जरी हो रही है और ऐसी स्थिति में उसको बहुत ज़्यादा फ्लूइड देने की ज़रूरत पड़ती है तो ऐसी स्थिति में आपको 16 नंबर या 14 नंबर कैनुला लगाना होगा, जो कि ऑरेंज और ग्रे कलर का आपको देखने को मार्केट में अवेलेबल हो जाता है। ये चीज़ समझनी होगी। दूसरा, अगर हम बात करें कि इसे और कहाँ पर यूज किया जाता है, जैसे आपने देखा हुआ डिलीवरीज होती हैं या कोई ऐसी सर्जरीज होती हैं जिनमें बहुत ज़्यादा हाई रिस्क होता है ब्लड लॉस होने का या फिर बीपी अप डाउन होने का, तो ऐसी स्थिति में 16 नंबर या 14 नंबर कैनुली का यूज किया जाता है, जो कि सर्जिकल प्रोसीजर के अंदर आती है। अब अगर बात करें 18 नंबर कैनुला के बारे में, 18 गोज का जो कैनुला होता है वो ग्रीन कलर का आपको देखने को मिल जाएगा। इसका यूज कहाँ होता है, जैसे ट्रॉमा, यानी कि अगर कोई एक्सीडेंटल केस है तो ट्रॉमा अगर किसी को हुआ है, सर्जरी में भी इसका यूज होता है, ब्लड ट्रांसफ्यूजन में भी 18 नंबर का यूज होता है। साथ ही साथ अगर किसी पेशेंट को सिटी स्कैन कराना हो तो डाई लगाने के लिए भी 18 नंबर कैनुला का यूज होता है। अब यहाँ पर कई और प्रॉब्लम्स होती हैं, जब पेशेंट को 16 नंबर या 14 नंबर नहीं लग रहा है तो 18 नंबर लगा सकते हैं। और इसके लिए भी लार्ज वेन की ज़रूरत होती है, यानी बड़ी वेन की ज़रूरत पड़ती है और बड़ी वेन में ही इसको लगाया जा सकता है, अगर छोटी वेन में है तो ये 16 नंबर, 14 नंबर और 18 नंबर, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा कि अगर सर्जरी है और उसको ज़्यादा फ्लूइड की रिक्वायरमेंट है, उसको ज़्यादा फ्लूइड देना है या डाई लगाना है तो 16, 14 और 18 नंबर कैनुला का यूज करेंगे। अब अगर बात करें 20 नंबर कैनुला, जो कि पिंक कलर में आपको देखने को मिल जाता है, जनरली अमूमन इसी को यूज किया जाता है। इसका क्या होता है, most commonly use non emergent blood transfusion, मतलब कि अगर कोई इमरजेंसी नहीं है तो ऐसी स्थिति में उस मरीज को ब्लड ट्रांसफ्यूजन करना है तो 20 नंबर कैनुला से चढ़ा सकते हैं, उसे ट्रांसफ्यूजन कर सकते हैं। लेकिन अगर किसी को इमरजेंसी है तो 16-18 नंबर का ही यूज किया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है 18 नंबर, जो कि 18 नंबर से यूज किया जाता है। देना हो किसी को, जैसे D N S D five है या अदर फ्लूइड्स उसको नॉर्मली अगर देना हो तो 20 नंबर का कैनुला एडल्ट ट्री में यूज किया जाता है, जिससे कि अच्छे तरीके से, आसान तरीके से पेशेंट को फ्लूइड चला जाए। इसकी स्पीड ना तो ज़्यादा होती है ना कम होती है, एक मीडियम स्पीड होती है जिसमें पेशेंट को आसान तरीके से कोई सा भी फ्लूइड लगाया जा सकता है। डायरियल कंडीशंस में या पेशेंट को कई और प्रॉब्लम्स कॉमन होती हैं, उसमें अगर ड्रिप लगाना हो तो 20 नंबर से काम हो जाता है। साथ ही साथ अगर 22 नंबर की बात करें तो 22 नंबर का ब्लू कलर का आपको इसका कलर जो गॉज होता है वो 22 गॉज होता है। अब अगर बात करें कि जैसे ओल्डर 50-60 से ऊपर उम्र जिनकी निकल जाती है, 35-40 से जिनकी उम्र ऊपर निकल जाती है, उनको 22 नंबर कैनुला हम लगाते हैं, सुटेबल होता है क्योंकि उनकी वेन्स क्या हो पतली पतली हो जाती हैं, साथ ही साथ हल्का सा स्किन भी उनकी डाउन हो जाती है। सुटेबल फॉर स्लो, आराम से फ्लूइड देना हो, कोई ज़्यादा ज़्यादा उसको फ्लूइड चलाने की ज़रूरत ना हो और उम्र भी उनकी पैंतीस चालीस से ज़्यादा है, पचास से ज़्यादा है, तो ऐसी स्थिति में उस पेशेंट को हम ब्लू कलर का कैनुला यानी कि बाईस नंबर गॉज का कैनुला लगा सकते हैं। और ये बहुत ज़्यादा यूज होते हैं। बीस नंबर बाईस नंबर कैनुला सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं एक कॉमनली ड्रिप लगाने के लिए और किसी भी पेशेंट को आसानी से बीस नंबर का गॉज और बाईस नंबर कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर बात करें ये जो कैनुला है ये होता है चौबीस नंबर। चौबीस नंबर जो गॉज होता है ये येलो कलर का होता है पीडियाट्रिक्स में, जो कि एल्डरली एडल्ट्स हैं, मतलब कि जिनकी उम्र पाँच साल से छः साल से ज़्यादा है, ऐसी कंडीशंस में भी इसका पीडियाट्रिक्स का यूज होता है। कई कंडीशंस में तीन साल से ऊपर का जिनको उम्र होता है उसमें भी यूज किया जाता है। एल्डरली एडल्ट्स में इसका यूज कर सकते हैं, कहने का मतलब ये है। और इसके अलावा एक और कैनुला आता है जो सबसे ज़्यादा बहुत छोटे-छोटे बच्चों में जिनकी एज एक मंथ, दो मंथ, तीन मंथ, चार मंथ, एक साल है, दो साल है, ऐसी स्थिति में उनको वो दूसरा कैनुला लगाया जाता है जो कि छब्बीस नंबर कैनुला होता है। उसके बारे में भी हम इस वीडियो में समझेंगे। तो ये जो नॉर्मल Cannulation की प्रक्रिया होती है ये अठारह सोलह नंबर आप पेशेंट को इमरजेंसी दे सकते हैं, बाईस बीस नंबर आप पेशेंट को नॉर्मली कॉमनली यूज किया जाता है, चौबीस नंबर पीडियाट्रिक्स में यूज किया जाता है और छब्बीस नंबर भी पेशेंट को पीडियाट्रिक्स में यूज किया जाता है। जो ज़्यादा छोटे बच्चे होते हैं उनमें सोलह नंबर यूज करने की बजाय जो जैसे इमरजेंसी केसेस में सोलह नंबर, अठारह नंबर, चौदह नंबर यूज कर रहे हैं, ऐसी प्रकार कैनुला यूज किया जाता है, जो कि जिनकी उम्र बहुत ज़्यादा कम है, छोटे हैं, उनके लिए इसका यूज किया जाता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो था। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, कुछ पूछना चाहे तो कमेंट कीजिएगा। नमस्कार, thanks for watching, have a nice day, bye bye.